Dear students, welcome to my YouTube channel. Dear students, mass spectrometry हमने स्टार्ट किया था lecture types of peaks in mass spectrometry, जिसमें हमने एक टाइप को बड़ी डिटेल से डिस्कस कर लिया था, that was molecular ion peak, या जिसको पेरेंट आयन पीक भी हमने कहा था। और हमने ये कहा था कि ये पीक जो है ये सबसे ज्यादा मैस टू चार्ज वैल्यू यानी सबसे ज्यादा मॉलिक्यूलर वेट वाली पीक है। बाद दफा मॉलिक्यूलर वेट से भी ज्यादा वेट वाली पीक्स आ जाती हैं, जैसे M plus one, M plus two, M plus four, M plus six, इस तरह की पीक्स आ जाती हैं। उनको हम कहते हैं Isotopic peaks. आमतौर पर जो आइसोटॉपिक्स पीक्स होती हैं उनकी इंटेंसिटी कम होती है। Isotopic peaks लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था कि जो मॉलिक्यूलर वेट है कंपाउंड का, जो हमें मास स्पेक्ट्रोमीटर देता है, वो मोस्ट अबंडेंट आइसोटॉप के रेफरेंस से देता है। यानी जो ज्यादा इंटेंसिटी वाली पीक आती है, जो मॉलिक्यूलर आयन पीक ज्यादा इंटेंस वाली आएगी, वो ज्यादा जो अबंडेंट आइसोटॉप है उसकी वजह से आएगी। ये हमें रिलेटिव एटॉमिक जो वेट है, जो एवरेज एटॉमिक मास है, उसके लिहाज से ये पीक्स नहीं देगा। जैसे मैथिल ब्रोमाइड है, एक कार्बन है, तीन हाइड्रोजन है, बारह, और ये एक तीन पंद्रह प्लस ब्रोमीन। हम जब हम एवरेज एटॉमिक मास निकालते हैं, जब हम मोलर मास निकालते हैं, तो हम यहाँ पर 80 यूज करते हैं, जो कि एवरेज है आइसोटॉप्स की, तो ये आ जाएगा 95। 95 वाली पीक मास स्पेक्ट्रम में अपीयर नहीं होती। मास स्पेक्ट्रम में या तो पीक आती है 94 पे, जो कि इसका आइसोटोप होता है 79 वाला, उसकी वजह से, या पीक आती है 96 पे, जो कि इसका आइसोटोप है 81 वाला, उसकी वजह से आती है। यानी दो पीक्स यहां पर 79 और 81। अब चूंकि इसके दोनों जो आइसोटोप होते हैं उनकी अबंडेंस ऑलमोस्ट 50-50 होती, एक जैसी होती है, तो हमें दोनों सेम इंटेंसिटी की पीक्स नजर आएंगी। एक को हम कहेंगे M और दूसरे वाले को हम कहेंगे M plus two, क्योंकि यहाँ पर 94 और ये 2 मैस आता है ज्यादा 94 से, तो हम कहेंगे M plus two.
यानी पीक्स जो मॉलिक्यूलर वेट से ज्यादा है, प्लस वन भी हो सकता है, जैसे अगर आइसोटोप में एक मैस का फर्क है, जैसे कार्बन है ट्वेल्व है थर्टीन है, हाइड्रोजन वन है टू है, अगर एक का फर्क होगा तो एम प्लस वन, दो का फर्क होगा तो एम प्लस टू। और इससे अगर नंबर ऑफ आइसोटोपिक एलिमेंट ज्यादा हैं, यानी ब्रोमीन क्लोरीन ज्यादा हैं, तो फिर इससे भी हायर मैस वाली पीक्स आ सकती हैं, बशर्ते कि नंबर ऑफ हैलोजन एटम यानी ऐसे एलिमेंट बढ़ जाएं जिनके आइसोटोप की वजह से फर्क पड़ रहा है। अब ये जो पीक्स आती हैं ब्रोमीन के केस में, चूंकि रिलेटिव अबंडेंस एक जैसी है, लेकिन ये जो Molecular ion peaks आती हैं ये लो इंटेंसिटी होती हैं, यानी जो मोस्ट अबंडेंट आइसोटोप है उसकी जो पीक है वो ज्यादा इंटेंसिटी वाली होगी। बाकी जो Isotopic peaks आएंगी सिवाय ब्रोमीन के, जब ब्रोमीन है तो उसके आइसोटोप की अबंडेंस एक जैसी होती है, तो वो एक जैसी इंटेंसिटी की दोनों पीक्स आती हैं। अब कितनी पीक्स आएंगी, कितने उनकी इंटेंसिटी क्या होगी, कितनी पीक्स आएंगी, डिपेंड करता है उसका फार्मूला क्या है, उसमें कितने आइसोटोप है। मैं अगर ब्रोमीन की एग्जांपल ही ले लूं तो फिर उसमें कितने ब्रोमीन है, नंबर ऑफ पीक्स डिपेंड करती हैं कि नंबर ऑफ ब्रोमीन एटम कितने हैं वहां पर, और उनकी इंटेंसिटी हमें बताती है कि उनकी परसेंटेज क्या है, उनकी नेचुरल अबंडेंस कैसी है। जैसे ब्रोमीन के केस में दोनों पीक्स की इंटेंसिटी सेम आती है, तो इसका मतलब है नेचुरल कंपोजिशन फिफ्टी फिफ्टी है दोनों की, एक जैसी परसेंटेज है। कितनी पीक्स आई हैं डिपेंड करेगा ब्रोमीन कितने हैं, वो आइसोटोपिक एलिमेंट्स की तादाद कितनी है। तो ये नंबर ऑफ पीक्स और उनकी इंटेंसिटी, नंबर ऑफ पीक्स हमें बताएगा फार्मूला। इन्हें इस फार्मूले में फॉर एग्जांपल ब्रोमीन है तो कितने ब्रोमीन एटम है, ये नंबर ऑफ पीक्स से आइडिया हो जाएगा। अभी आगे डिटेल से हम देखेंगे कैसे आइडिया होगा, और इंटेंसिटी से हमें पता चल जाएगा उनकी परसेंटेज क्या है। फॉर एग्जांपल हम देख लेते हैं कि हमारे पास है M और M plus one peaks, किसकी हैं? सी फोर एच टेन की। ये है ब्यूटेन। ब्यूटेन में चार कार्बन है और दस हाइड्रोजन है। कार्बन का अबंडेंट आइसोटोप है ट्वेल्व वाला और हाइड्रोजन का अबंडेंट आइसोटोप है वन वाला, प्रोटियम। यानी जो पीक आएगी अट्ठावन पे, चार कार्बन का कितना बनेगा अड़तालीस, और दस हाइड्रोजन है अट्ठावन पे, वो होगी उसकी Molecular ion peak, जिसकी इंटेंसिटी ज्यादा होगी, जिसको हम आ, कहेंगे कि ज्यादा इंटेंसिटी वाली, ज्यादा अबंडेंस वाली पीक है।
अब यहाँ प्लस वन पे भी पीक आ सकती है, 59 पे कब? जब कार्बन का 13 वाला आइसोटोप हो या हाइड्रोजन का 2 वाला यानी ड्यूट्रियम हो प्रोटियम की बजाय, तो ये प्लस वन पे भी आ सकती। अब इनका आइसोटोप, इसकी आइसोटोपिक अबंडेंस हम ये कहते हैं कि ये 100% है, फर्ज करें 58 वाला, तो इसकी परसेंटेज कितनी होगी, यानी इसकी जितनी इंटेंसिटी आ रही है इसके मुकाबले में ये पीक कितनी इंटेंस होगी। ये कैसे पता चलेगा? जितने कार्बन हैं, हम क्या करते हैं, जितने कार्बन हैं, अच्छा इसकी पीक प्लस टू पे भी आ सकती है, कब? जब कार्बन 14 वाला हम आइसोटोप यहां पर अगर कहें कि वो भी हो सकता है, अगरचे उसके चांस रेयर है, हो ही नहीं सकता वो। इसमें एम प्लस वन में कार्बन 13 का चांस होता है, वो one point almost one percent होता है, यानी अगर 100 मीथेन के मॉलिक्यूल हूं 110, तो उसमें से चांस है कि एक मॉलिक्यूल कार्बन 13 वाला भी होगा, इतनी कम अबंडेंस है। तो ये अगर 100% इसकी इंटेंसिटी है तो इस ये कितना इंटेंस होगा, कितने कार्बन है 4, और फिर कार्बन 13 की परसेंटेज, क्योंकि जब एक मैच ज्यादा आएगा ना तो वो कार्बन 13 की वजह से हो सकता है, तो 1.1 जितने कार्बन है उनकी परसेंटेज से मल्टीप्लाई करें, प्लस जितने हाइड्रोजन है 10 हैं उनकी परसेंटेज से, क्योंकि या तो एक मैस इसके आइसोटोप की वजह से हो सकता है, डी ड्यूट्रियम की वजह से, या कार्बन 13, तो इसके मुकाबले में इसकी इंटेंसिटी सिर्फ 4.56 है। अब ट्रिटियम जो 3 हाइड्रोजन का आइसोटोप है, ट्रिटियम जिसका मैस 3 है, उसका तो चांस ही कोई नहीं होता। अगर हम कार्बन के रेफरेंस से, कार्बन 14 के रेफरेंस से देखें तो उसके लिए फार्मूला होता है point double zero six into N square. N क्या है? नंबर ऑफ कार्बन एटम। तो कार्बन एटम का स्क्वायर ले लें, 4 का स्क्वायर 16 और मल्टीप्लाई करें तो ये इतने कम चांस है, point zero nine six percent chance है। यानी इंटेंसिटी निकालने के लिए जितने एटम होते हैं उनको उनकी परसेंटेज से मल्टीप्लाई कर देते हैं। 4 कार्बन थे तो M plus one है, यानी कार्बन 13 की वजह से एक मैस ज्यादा हो सकता है तो उसकी परसेंटेज, या 10 हाइड्रोजन है ड्यूट्रियम की वजह से हो सकता है तो ड्यूट्रियम की परसेंटेज 0.016, तो इसके मुकाबले में ये पीक बहुत ही कम इंटेंसिटी वाली है। यानी जो आइसोटोप्स पीक्स होती हैं, Isotopic peaks होती हैं, मोस्ट अबंडेंट आइसोटोप की जो Molecular ion peak आती है उसके रेफरेंस से उन दूसरी जो एम प्लस वन है, एम प्लस टू है, जो लेस अबंडेंट आइसोटोप्स हैं, वो पीक्स बड़ी वीक होती हैं, उनकी इंटेंसिटी बहुत ही कम आती है।
अब इंटेंसिटीज, अगर हम सिर्फ हैलोजन की बात करें जो बहुत कॉमन है और यही है जो ज्यादातर Molecular ion peaks इनकी वजह से ही आ रही होती हैं, हैलोजन्स की वजह से, तो जितने हैलोजन होते हैं उतनी Isotopic peaks आती हैं, उतनी आइसोटोपिक सिग्नल आते हैं। यानी अगर हमारे पास एक क्लोरो है तो फिर एक ही सिग्नल और आएगा, एक तो आना ही आना है मोस्ट अबंडेंट आइसोटोप की वजह से जो कि ज्यादा इंटेंसिटी वाला होगा, एक और आएगा जो कि जो हमारे पास M plus two की वजह से आएगा। क्यों? क्योंकि देखें क्लोरीन एक का मैस 35 है, दूसरे का 37 है, दोनों में मैस का फर्क 2 है। ये मोस्ट अबंडेंट आइसोटोप है। जो हमारे पास Molecular ion peak ज्यादा इंटेंसिटी वाली होगी वो इस मोस्ट अबंडेंट की वजह से होगी। जो लेस इंटेंस पीक आएगी वो दो के फर्क से आएगी, क्योंकि 35 प्लस 2 37 है तो वो M plus two, यानी एक आइसोटोपिक सिग्नल आएगा। एक तो Molecular ion peak आनी है, M तो आनी है, साथ M plus two भी एक सिग्नल आएगा। जितने हैलोजन उतने आइसोटोपिक सिग्नल आने हैं। अब फर्ज करें, सिर्फ समझने के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए हम क्या करते हैं, जो लेस इंटेंसिटी वाली पीक होती है ना, हम कहते हैं ये हंड्रेड परसेंट है। फॉर एग्जाम्पल ये ट्वेंटी फाइव है, मैंने इसको हंड्रेड कर दिया। और जो ज्यादा इंटेंसिटी वाली पीक है फिर वो कितने परसेंट हो जाएगी, सेवेंटी फाइव परसेंट है ओवर ट्वेंटी फाइव इंटू हंड्रेड, यानी थ्री हंड्रेड टाइम्स। या सिंपली यहां से भी देख सकते हैं, ये सेवेंटी फाइव है, ये ट्वेंटी फाइव है, तो कितनी रेशो बन रही है, थ्री वन की रेशो बन रही है। यानी अगर ये थ्री हंड्रेड टाइम्स है तो ये हंड्रेड टाइम्स है, सिंपल। ये अगर थ्री हंड्रेड टाइम्स है तो ये हंड्रेड टाइम्स है। हमने फ्रैक्शन से बचने के लिए ट्वेंटी फाइव को क्या कह दिया, हंड्रेड है, यानी वन थ्री की रेशो बन रही है अगर थर्टी फाइव ओवर थर्टी सेवन करें तो थर्टी फाइव ओवर थर्टी सेवन, यानी थर्टी फाइव वाला जो आइसोटोप होगा उसकी जो पीक आएगी, जो Molecular ion peak आएगी, एम पीक आएगी, उसकी इंटेंसिटी थ्री होगी, जबकि एम प्लस टू की वन, यानी ये थ्री टाइम्स उससे ज्यादा आएगी। तो इसमें एम और एम प्लस टू है, एम आएगा थ्री और एम प्लस टू आएगा वन, ये इस तरह से इंटेंसिटीज आ जाएंगी। तो अगर एक आइसोटोप होगा तो एक ही Molecular ion isotopic peak आएगी, एक तो उसकी मोस्ट अबंडेंट के लिहाज से आनी है Molecular ion peak, एक आइसोटोपिक सिग्नल आ गया, इसकी इंटेंसिटी थ्री है तो इसकी वन है। तो इस तरह से हमारे पास थ्री वन की रेशियो से, यानी अगर आपको इस तरह का पैटर्न नजर आए ना मास स्पेक्ट्रम के राइट साइड पे, तो आप फौरन ये जान लें कि इसमें जरूर एक क्लोरीन एटम है। ये पैटर्न शो कर रहा है थ्री वन की रेशियो वाला एंड पे। ये है उसकी Molecular ion peak जो कि मोस्ट अबंडेंट आइसोटोप की वजह से है, और ये पीक है जो कि लेस अबंडेंट की वजह से है, इसी वजह से लेस इंटेंस है। तो ये पैटर्न से पता चल जाता है कितने हैलोजन एटम है। अगर दो हैलोजन है तो दो आइसोटोपिक सिग्नल आएंगे, यानी दो क्लोरो हैं तो दो सिग्नल आइसोटोपिक सिग्नल आएंगे। कौन कौन से? प्लस टू पे और प्लस फोर पे भी आएगा। एक तो आनी है, जो Molecular ion peak है उसने तो आना ही आना है, साथ एम प्लस टू पे भी आएगा, एम प्लस फोर पे भी आएगा। अब इनकी इंटेंसिटी का कैसे पता चलेगा? हमें ये तो पता है कि 35 थ्री टाइम ज्यादा इंटेंस है 37 वाली Molecular ion peak से, तो हम प्रोबेबिलिटी निकाल लेते हैं। एक है एम जो Molecular ion peak आनी है, जिसमें होने ही मोस्ट अबंडेंट है, क्योंकि जो मोस्ट अबंडेंट आइसोटोप होता है उसके लिहाज से Molecular ion peak आती है। तो दोनों 35 हैं, इसकी इंटेंसिटी भी 3 है, इसकी भी 3 है, 3 इंटू थ्री नाइन। फिर आएगी M plus two. M plus two में क्या होगा, एक आइसोटोप 35 है तो दूसरा 37 है, यानी मैस में 2 का इजाफा हो गया। यहाँ 35 35 थे, यहाँ 37, 35 वाले की इंटेंसिटी 3 टाइम्स है एज कंपेयर टू 37 जो कि 1 है, 3 इंटू वन थ्री। ये भी पॉसिबिलिटी थी कि ये वाला 37 हो जाता फर्स्ट वाला और ये वाला 35 हो जाता, तो फिर भी फर्क तो m plus two का ही पड़ता, दो का ही फर्क आता यहाँ पे, क्योंकि एक तो 35 ही है, 35 वाले की इंटेंसिटी 3 है और 37 वाले की 1 है, तो टोटल 3। अब 3 प्लस 3 करें तो कितना आ जाएगा, 6, यानी ये इसकी इंटेंसिटी 9 है तो ये 6 है, उससे कम इंटेंस है। अब m plus four, चार में मैस कब ज्यादा आएगा, जब दोनों 37 वाले होंगे, यानी ये तो मोस्ट अबंडेंट आइसोटोप है 35 35, फिर प्लस टू आना है तो एक 37 हो जाएगा, प्लस फोर आना है तो दोनों 37 हो जाएंगे, और दोनों 37 है, दोनों की इंटेंसिटी कितनी 37 की 1 1 1 इंटू वन वन, यानी 9 6 और 1 की रेशो बनेगी यहाँ पर जो Molecular ion peak की इंटेंसिटी वाली। तो ये अगर दो हैलोजन है तो दो आइसोटोपिक सिग्नल है, यहाँ पर जो molecular ion peak most abundant isotope के रेफरेंस से 9, फिर 6 और फिर 1। अगर आप मास स्पेक्ट्रम देखें तो इस तरह का पैटर्न नजर आएगा। अगर आपको मास स्पेक्ट्रम में ये वाली रेशियो राइट साइड पे नजर आए, दो आइसोटोपिक सिग्नल वाली, एक Molecular ion peak 9 6 1, तो आप फौरन जान लें कि यहाँ पर दो क्लोरीन एटम मौजूद हैं, इस मॉलिक्यूल में दो हैलोजेंस हैं। तो इस तरह हमें मॉलिक्यूलर फार्मूला का भी पता चलता जाता है, केमिकल कंपोजिशन का भी आइडिया होता चला जाता है। जित अब अगर तीन हैलोजन तो तीन Isotopic peaks, जितने हैलोजन उतनी Isotopic peaks. अब वो कौन सी होंगी, एक प्लस टू पे, दूसरी प्लस फोर पे, तीसरी प्लस सिक्स पे, यानी चार बनेगी। एक तो Molecular ion peak है, तीन आइसोटोपिक यहां पर आ गई। अब उनकी अगर हमने इंटेंसिटी निकालनी है एम वाली, तो उसमें सारे 35 वाले होंगे, तीनों क्लोरीन 35 वाले हैं, तो 3 3 3 कितना बन गया, 27 इंटेंसिटी बनेगी इसकी।
अब जब प्लस टू की बात करेंगे तो सिर्फ एक थर्टी सेवन वाला हो सकता है। प्रोबेबिलिटी क्या है, ये थर्टी सेवन हो जाए, ये थर्टी सेवन हो जाए, तीनों में से कोई भी क्लोरीन थर्टी सेवन हो सकता है। अगर एक थर्टी सेवन करेंगे, ये थ्री है, थ्री है और थर्टी सेवन वन है, नाइन। हम दूसरे वाला भी थर्टी सेवन कर सकते थे, थ्री थ्री और ये दरमियान वाला वन नाइन, और ये भी फिर शुरू वाला जो है वो थर्टी सेवन, ये थर्टी फाइव, ये थर्टी फाइव, तो ये आ जाता वन, फिर थ्री थ्री, तो ये total nine plus nine plus nine thirty twenty seven, यानी इसमें एम और एम प्लस टू दोनों की इंटेंसिटी सेम आएगी। फिर एम प्लस फोर है, इसका मतलब है दो थर्टी सेवन वाले हो जाएंगे यहां पर, तो ये thirty five, thirty seven, thirty seven. अब यहां पर भी प्रोबेबिलिटी है, कोई से भी दो हो सकते हैं, तो thirty five three into one into one three, या फिर यूं कर देते पहले दोनों थर्टी सेवन वाले हो जाते, वन वन और ये थ्री थ्री आ जाता, या फिर हम अल्टरनेट लगा देते थर्टी सेवन, यानी थर्टी सेवन, थर्टी फाइव, थर्टी seven, तो ये भी कितना आ जाता वन थ्री वन, कितना आ गया three plus three plus three nine, तो ये आ गया टोटल नाइन, यानी ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन और नाइन, ये इंटेंसिटी बन जाती है इसकी। और फिर एम प्लस सिक्स, इसमें सारे थर्टी सेवन होते, thirty seven, thirty seven, thirty seven, ये क्या thirty five, thirty five, thirty five है। जब ये सारे थर्टी सेवन होंगे तो सिक्स ऐड कर देंगे यहाँ पर, इंटेंसिटी इसकी वन वन वन, तो ये वन आ जाएगी, यानी ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन, नाइन और वन, ये रेशो बनेगी। अगर हमारे पास यहाँ वन आएगा, एम प्लस सिक्स में नाइन लिखा रह गया, ये वन है क्योंकि इसकी इंटेंसिटी वन आ रही है। तो यहाँ पर जो हमारे पास मास स्पेक्ट्रम आएगा उसमें तीन आइसोटॉपिक सिग्नल आएंगे, एक तो उसकी Molecular ion peak है, ये ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन, नाइन और ये वन, ये यहाँ पर वन आएगा, नाइन नहीं आएगा, ये वन होगा। तो देखिएगा यहाँ पर ये वाली हमारे पास इंटेंसिटीज बन जाएंगी। तो ये हमारे पास, वापस चलते हैं, ये, ये हमारे पास पीक जो है, ये पीक दिस इज वन, तो ये गलती से यहाँ पर नाइन लिखा गया, इसकी इंटेंसिटी देखें वन आ रही है। तो हमने इसके रेफरेंस से चेक करना है। अगर हम स्पेक्ट्रम में देखें तो उसमें भी हमें थोड़ी चेंज करनी पड़ेगी। ये देखें, ये हमारे पास है, पहली दोनों ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन, फिर नाइन और फिर लास्ट वाली यहाँ पर वन है, ये नाइन नहीं है। तो इसका मतलब है यहाँ पर जो हमारे पास मास स्पेक्ट्रम आता है, मास स्पेक्ट्रम में भी हमें थोड़ी चेंज करनी पड़ेगी, ये इसके बराबर नहीं आएगी क्योंकि नाइन वन की रेशो है, तो ये पीक जो है नाइन वन की रेशो है, तो ये यहाँ पर इस तरह से, इस तरह से आएगी। तो ये जो पैटर्न हमारे पास आ रहा है, ये वाला पैटर्न।
अगर ये वाला पैटर्न शो हो रहा हो तो आपको समझ जाना चाहिए इसमें तीन क्लोरीन एटम है। 27, 27, 9 और फिर 1, इस रेशो से पीक्स आ जाएगी। तो इस तरह जितने आइसोटोप, अगर हम यहाँ पर ब्रोमीन देखें तो ब्रोमीन में भी देखें जितने हैलोजन होंगे उतने ही Isotopic peaks आएंगी। एक ब्रोमीन है तो एक आइसोटोप पीक आएगी। अब ब्रोमीन के दोनों आइसोटोप्स की परसेंटेज ऑलमोस्ट सेम होती है, एक 79 है मैस और दूसरा 81, दोनों में फर्क कितना है 2 का, तो इसका मतलब है इसमें M प्लस टू पीक आएगी ब्रोमीन में। क्लोरीन में भी 2 का फर्क था, 35 37, तो M प्लस टू पीक आई थी, यहां भी M प्लस टू पीक ही आएगी। चूंकि दोनों की इंटेंसिटी सेम है तो इसका मतलब है कि हमें दोनों पीक्स, जो दो M वाली पीक भी और M प्लस टू वाली पीक भी, दोनों सेम इंटेंसिटी की पीक्स मिलेंगी, क्योंकि उनकी परसेंटेज ऑलमोस्ट सेम है। अगर थोड़ा सा फर्क होता है लेकिन फिर भी वेरी क्लोज। अब इसमें वन, इसकी भी इंटेंसिटी वन, क्योंकि दोनों की परसेंटेज यहाँ पर सेम है। तो अगर स्पेक्ट्रम में हमें यहाँ पर इस तरह का पैटर्न नजर आ जाए जैसे ये है, इस इन, इस तरह दो का फर्क हो दोनों के मैस में, यानी एक 79 है तो दूसरा 81 है, Molecular ion peak दो आए, एक Isotopic peak है, एक ये रिलेटिव जो मोस्ट अबंडेंट के लिहाज से है, दोनों में अगर टू का फर्क आ रहा हो और दोनों की इंटेंसिटी सेम हो, वन वन रेशियो से हो, इंटेंसिटी सेम आए और टू का फर्क आ रहा हो, तो आपको फौरन पता चल जाना चाहिए यहाँ एक ब्रोमीन है। अगर थ्री वन की रेशियो थी, जैसा कि क्लोरीन में थी, थ्री वन की रेशियो हो और दोनों में दो का फर्क हो, तो फिर इसका मतलब है ये क्लोरीन होगा। अगर दो ब्रोमीन आ जाएं, क्योंकि जितने हैलोजन उतने ही आइसोटोपिक सिग्नल, दो ब्रोमीन आ जाएं तो इसका मतलब दो आइसोटोपिक सिग्नल आएंगे। अब ब्रोमीन में चूंकि मैस टू का फर्क है तो प्लस टू भी आ सकती है, प्लस फोर भी आ सकती है। अगर हम प्रोबेबिलिटी निकालना चाहें एम, जिसमें हम 79 वाला लाइट आइसोटोप जो ज्यादा अबंडेंस है इसकी 79 79 थोड़ी सी ज्यादा अबंडेंस होती है, ये हम नहीं कह सकते कि बहुत ज्यादा फर्क है, लेकिन जब आपसे कहा जाए कि Molecular ion peak कौन सी होगी तो ज्यादा अबंडेंट वाला आइसोटोप हम इसी को कंसिडर करते हुए उसकी इंटेंसिटी कितनी आएगी one, seventy nine seventy nine. M plus two में इसकी इंटेंसिटी वन आ गई, एम प्लस टू में एक सेवेंटी नाइन की बजाय एटी वन हो जाएगा। अब यहाँ प्रोबेबिलिटी बढ़ गई, ये भी एटी वन हो सकता है, ये भी एटी वन हो सकता है, यानी एक दफा इसको एटी वन करें और एक दफा दूसरे वाले आइसोटोप को एटी वन करें तो ये भी वन, ये भी वन, तो यहाँ पर टू हो जाएगा।
यानी इसकी, इसके मुकाबले में एम प्लस प्लस टू वाली इंटेंसिटी वाली पीक जो है वो ज्यादा होगी, टू होगी, टू टाइम्स बढ़ जाएगी। एम प्लस फोर में दोनों एटी वन वाले आएंगे तो वो भी वन ही रहेगा, यानी वन टू वन। तो ये वन टू वन वाला पैटर्न अगर आपको नजर आ जाए इस तरह से, तो इसका मतलब होगा कि हमारे पास यहाँ पर दो ब्रोमीन एटम है। ये वन टू वन वाला पैटर्न आ गया यहाँ पे, यानी दो दो का फर्क हो मैस में, टू प्लस टू प्लस टू का ये एम, ये M plus two, M plus four, और इस तरह से वन टू वन की रेशियो से पीक्स आ रही हैं। बिल्कुल जैसे एन एम आर में आती थी ना, इसमें इस तरह से आती हैं जब ज्यादा ब्रोमीन एटम होते हैं, जैसे पास्कल ट्रायंगल बनता है तो वैसी पीक्स आएंगी जो हमें फौरन बता देंगी कि ये हमारे पास जो है ये जो पीक्स हैं ये ब्रोमीन की हैं। हम यहाँ पर जो पैटर्न आता है वो वैसी जैसे एन एम आर में पास्कल ट्रायंगल में हम देखा करते थे वन, फिर वन वन और उसके बाद वन टू वन या वन थ्री थ्री वन, तो यही वाला पैटर्न फॉलो होगा ब्रोमीन के एटम में। तो जब दो ब्रोमीन होंगे तो आपको ये वाली रेशियो नजर आएगी राइट साइड पे, जो कि शो करेगी कि यहाँ पर जो हमारे पास है ये दो ब्रोमीन एटम है। यानी स्पेक्ट्रम में मॉलिक्यूलर आयन पीक्स देख के, आइसोटोपिक पीक देख के ही हम आइडिया लगा लेंगे कि कितने आइसोटोप हैं। जैसे तीन हैं अगर ब्रोमीन तो तीन आइसोटोपिक सिग्नल आएंगे, प्लस टू, प्लस फोर और प्लस सिक्स, ये तीन सिग्नल आएंगे। अब पहले तो मॉलिक्यूलर आयन पीक होगी एम, जो सबसे अबंडेंट वाली है, उसमें क्या होगा, सारे 79 वाले ब्रोमीन है, वन वन वन, और इसकी इंटेंसिटी क्या बनेगी, वन। इसी तरह एम प्लस टू में, एम प्लस टू में एक इनमें से 81 वाला आएगा। अब उसकी प्रोबेबिलिटी ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, यानी तीन बनेगी प्रोबेबिलिटी। ये हो सकता है, ये वाला हो सकता है, या फिर ये वाला ब्रोमीन, क्योंकि सबकी परसेंटेज एक जैसी होती है ऑलमोस्ट फिफ्टी फिफ्टी, तो वन वन वन, चांस वन वन ही रहेगा। लेकिन जब तीनों को जमा करेंगे, क्योंकि इसकी प्रोबेबिलिटी थ्री टाइम्स ज्यादा है, तो इसकी इंटेंसिटी थ्री बनेगी। और उसके बाद M plus four, M plus four में फोर में दो ब्रोमीन एटी वन वाले आ जाएंगे, वो कोई से भी हो सकते हैं, साथ साथ वाले ये दोनों हो सकते हैं, ये दोनों हो सकते हैं, यानी ये पहले वाले दोनों या आखिरी वाले दोनों, या फिर पहले और आखिरी वाला, तो उसकी भी प्रोबेबिलिटी तीन गुना ज्यादा होगी इस तरह से, और ये भी आ जाएगा थ्री। और लास्ट में सिक्स वाली जो है उसमें सारे एटी वन वाले होंगे, यानी ये बनेगी वन थ्री थ्री और वन। ये वाली इंटेंसिटीज बिल्कुल जैसे पास्कल ट्राइएंगल में बना करती थी। तो वन थ्री थ्री वन हमें फौरन आइडिया हो जाएगा कि यहाँ तीन ब्रोमीन मौजूद हैं। क्यों? क्योंकि इन पीक्स की इंटेंसिटीज शो कर रही हैं। ये वाली वन थ्री थ्री और वन, अगर इस तरह का पैटर्न आ रहा है तो इसका मतलब तीन ब्रोमीन एटम है। तो इस तरह हमें आइडिया हो जाता है स्पेक्ट्रम देख के, Isotopic peaks देख के कि इसमें क्लोरीन है या ब्रोमीन है। आयोडीन और फ्लोरीन तो मोनो आइसोटोपिक हैं, और फिर कितने क्लोरीन या ब्रोमीन एटम इसमें मौजूद हैं। अब है जितने हैलोजन उतने आइसोटोपिक सिग्नल। हम कहते हैं एक ब्रोमीन एक क्लोरीन, दो हैं तो इसका मतलब यहां पर दो Isotopic peaks आएंगे। जितने हैलोजन उतनी Isotopic peaks. मैस का फर्क कितना होता है दोनों में? दो का फर्क होता है। इसमें 79 और 81, इसमें 35 और 37, यानी प्लस टू आ सकता है या प्लस फोर का फर्क आ सकता है मैस में। एक तो आएगी मोस्ट अबंडेंट, यानी एक 35 वाला, दूसरा 79 वाला। 79 वाला एक होती है इसकी इंटेंसिटी और 35 वाले की 3 होती है, तो ये आ गया 3, तो ये हमारे पास इंटेंसिटी 3 बनेगी। प्लस टू में, प्लस टू में दोनों पॉसिबिलिटीज हैं, आप 81 यूज कर लें या 37, तो एक में 37 यूज करें तो ये ब्रोमीन के तो होते ही वन वन इंटेंसिटी है, तो ये आ जाएगा क्लोरीन भी 1, या फिर 35, 81, 35 वाला 3 टाइम ज्यादा इंटेंस होता है 37 से, तो ये 3 प्लस 1 कितना बन गया 4, यानी 3 4। और M प्लस फोर में एक 37 होगा, दूसरा 81 होगा, दोनों 1 1 है, तो ये इंटेंसिटी कितनी बनेगी 3 4 और 1। तो इस तरह से हमारे पास जो स्पेक्ट्रम आएगा वो 3 4 और 1 इंटेंसिटी इस तरह से अपीयर होगा। तो हम मास स्पेक्ट्रम को देख के उसमें Isotopic peak देख के डिसाइड कर लेंगे कि इसमें कितने हैलोजन हैं और कौन-कौन से हैलोजन हैं, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, कितने क्लोरीन है, कितने ब्रोमीन है, और फाइनली अगर क्लोरीन ब्रोमीन दोनों हैं तो इस तरह की इंटेंसिटीज आएंगी। उन इंटेंसिटी से हमें पता चल जाएगा नंबर ऑफ हैलोजन एटम कितने हैं। ये थी dear students isotopic peaks in mass spectrum. इनसे भी हमें केमिकल कंपोजिशन, केमिकल फार्मूला और इसके अलावा ये पता चल सकता है कि कितने उसमें, अ, जो है कितने हैलोजन एटम मौजूद हैं, क्योंकि मेनली हैलोजन एटम ही इस तरह की Isotopic peaks शो करते हैं। Thank you very much.